कनेक्टिविटी किसी भी क्षेत्र के आर्थिक और सामाजिक विकास के लिए बहुत ही ज़रूरी है, चाहे वो प्लेन एरिया में रहने वाले लोगों के लिए हो या फिर माउंटेनस एरिया में रहने वाले लोगों के लिए हो। एक बेहतर कनेक्टिविटी होना सभी के लिए ज़रूरी और मौलिक अधिकार भी है, लेकिन माउंटेनस और हिली रीजन में कनेक्टिविटी को एस्टेब्लिश करना प्लेन रीजन में कनेक्टिविटी को एस्टेब्लिश करने के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा कठिन काम है, चाहे वो रोड की कनेक्टिविटी हो या फिर रेलवेज की। लेकिन हमारे देश के कुल क्षेत्रफल का 10.6 परसेंट माउंटेनस और 18.5 परसेंट हिल्स का रीजन आता है। मतलब कि हमारे देश का एक चौथाई से ज़्यादा हिस्सा माउंटेन्स और हिल्स का एरिया है और उस एरिया में बहुत सारे लोग भी रहते हैं। लेकिन आज़ादी के तिहत्तर साल बाद हमारे देश के बहुत सारे माउंटेनस एरियाज ऐसे हैं जहां आज भी रेलवेज और रोडवेज नहीं पहुंच पाई है। लेकिन वर्तमान में हमारे देश के बहुत सारे माउंटेनस एरिया को रेलवेज और रोडवेज से कनेक्ट करने का काम चल रहा है और ऐसे में माउंटेनस रीजन में कनेक्टिविटी को बेहतर करने के लिए और ट्रेवल टाइम को कम करने के लिए टनल्स यानी कि सुरंग का निर्माण करना बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारे देश में बनने वाले top five longest under construction tunnels के बारे में, जो कि हमारे देश के पहाड़ी क्षेत्र के विकास के लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत सारी नॉलेज मिलेगी। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक जरूर। अब नंबर टू पे बात करते हैं Tamenglong Tunnel नंबर बारह के बारे में। इस टनल को Manipur स्टेट में बनाया जा रहा है और ये एक रेलवे टनल होगा। इस टनल की कुल लंबाई 10,280 मीटर यानी कि 10.28 किलोमीटर होगी। आजादी के तिहत्तर साल बाद आज भी Manipur स्टेट रेलवे कनेक्टिविटी से अछूता है, लेकिन वर्तमान में Manipur में जिरीबाम टुपुल इम्फाल रेलवे सेक्शन का काम चल रहा है और इस प्रोजेक्ट में ब्रॉडगेज ट्रैक बिछाने का काम किया जा रहा है, जो कि Manipur को रेस्ट ऑफ इंडिया से वाया रेलवे कनेक्ट करेगी। इस जिरीबाम टुपुल इम्फाल रेलवे सेक्शन की कुल लंबाई 111 किलोमीटर होगी और इस 111 किलोमीटर रेलवे लाइन परियोजना के अंतर्गत कुल 52 टनल्स और 149 ब्रिजेस का निर्माण किया जाएगा। और इन 52 टनल्स में से टनल नंबर 12 इस प्रोजेक्ट का सबसे लंबा टनल होगा, जिसकी कुल लंबाई 10,280 मीटर यानी कि 10.28 किलोमीटर होगी। इस टनल का निर्माण Manipur के Tamenglong के पास किया जा रहा है और यह tunnel north frontier railway zone में आता है। और आपको बता दें कि इस Jiribam Tupul Imphal new broad gauge line railway परियोजना के अंतर्गत Tamenglong डिस्ट्रिक्ट के बराक रिवर के ऊपर इंडिया का one of the tallest railway pier bridge बनाया जा रहा है, जिसकी कुल ऊंचाई 141 मीटर होगी, यानी कि ये कुतुब मीनार से भी ऊंचा होगा। इस ब्रिज के एक पियर की हाइट एक्चुअली में कुतुब मीनार के हाइट से भी डबल होगा। इस ब्रिज के बारे में किसी अगले वीडियो में बात करेंगे। तो आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि NorthEast के स्टेट्स को रेलवे से कनेक्ट करना कितना मुश्किल काम है। लेकिन वर्तमान में NorthEast के राज्यों में जैसे कि Manipur, मिजोरम, त्रिपुरा, नागालैंड, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम में रेलवे की कनेक्टिविटी के ऊपर जोर शोर से काम चल रहा है और न्यू ब्रॉडगेज ट्रैक बिछाए जा रहे हैं। जिरीबाम टुपुल इम्फाल रेलवे सेक्शन पर बन रहे टनल नंबर 12 को north frontier railway construction organisation तैयार कर रही है। यह tunnel single railway line tunnel होगा और इस टनल के निर्माण के बाद Manipur हमारे देश के रेलवे नेटवर्क से कनेक्ट हो जाएगा। इससे Manipur का आर्थिक विकास भी होगा और टूरिज्म के सेक्टर को भी बढ़ावा मिलेगा।
इस जिरीबाम टुपुल रेलवे सेक्शन के लगभग सभी टनल्स का काम कंप्लीट हो चुका है, लेकिन अभी इस टनल नंबर 12 का काम चल रहा है। और इस पूरे रेलवे लाइन प्रोजेक्ट को बनाने की कुल लागत 13,809 करोड़ रुपए है, जिसमें टनल्स और ब्रिजेस का कॉस्ट भी शामिल है। यह टनल नंबर 12 2022 तक बनकर तैयार हो जाएगा और यह Jiribam Tupul Imphal railway line project भी 2022 में कंप्लीट हो जाएगी। और मणिपुर से भी इंडियन रेलवेज की शान राजधानी एक्सप्रेस चलने लगेगी, जो कि बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा। ये तो था हमारे देश में बन रहे top five longest under construction tunnel के बारे में जानकारी। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को प्रेस करके ऑल को सेलेक्ट कर ले। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।